तो देखिए इस तरह से हम लोगों ने पहला वाला प्रूफ कर लिया है। अब हम लोग सेकेंड वाले क्वेश्चन को देखते हैं। दिया है डी बी सी एक समकोण है, यहाँ ध्यान दीजिए दिया है डी बी सी एक समकोण है, ये सिद्ध करना है जो यहाँ वाला कोण है, ये बी वाला जो कोण है डी बी सी, ये जो बी वाला कोण है इसी को सिद्ध करना है। यहाँ ये जो पूरा कोण है ये समकोण है, समकोण मतलब 90 अंश का। तो कैसे सिद्ध करेंगे, तो ध्यान क्या देंगे, देखिए जब हमने इस दोनों त्रिभुज को सर्वांगसम दिखा लिया, पहले त्रिभुज में आप लोग देख सकते हैं त्रिभुज ए एम सी और दूसरे त्रिभुज बी एम डी, ये जब दोनों त्रिभुज को हमने सर्वांगसम दिखा लिया, केवल ये वाला त्रिभुज और ये वाला त्रिभुज, तो सर्वांगसम दिखाने के बाद क्या हो गया, दोनों त्रिभुज के सभी संगत कोण और सभी संगत भुजा बराबर हो गए। तो यहां से हम लोग ले सकते हैं, ध्यान दीजिए, देखिए जब ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए तो इस त्रिभुज का हम लोग ये वाला कोण, ये वाला कोण ध्यान दीजिए, और इस त्रिभुज का केवल ये वाला कोण इतना, इस त्रिभुज का और इस त्रिभुज का इतना, दोनों बराबर हो जाएंगे क्योंकि सर्वांगसम है, तो हम लोग अपने हिसाब से ले सकते हैं इसके बराबर ये। अब जब इसके बराबर हम लोग ये ले लेंगे तो देखिए क्या होगा, तो ये जो रेखा है ये तिर्यक रेखा हो जाएगा और ये दोनों रेखाएं समांतर हो जाएंगी। देखिए कैसे, ऐसे मान लीजिए दिया है और ऐसे दिया है, ध्यान दीजिएगा ऐसे है ये, तो मान लीजिए जब यहाँ का कोण और यहाँ का कोण दोनों जब बराबर हो जाएंगे तो हम लोग क्या कर सकते हैं, दोनों त्रिभुज जब सर्वांगसम हैं तो ये दोनों कोण हम लोग बराबर ले सकते हैं, इस त्रिभुज का ये कोण, इस त्रिभुज का ये कोण, और जब बराबर हो जाएंगे तो ये कौन से कोण होते हैं, देखिए तिर्यक रेखा के एक तरफ इस रेखा से बने कोण, तिर्यक रेखा से ऊपर इधर इस रेखा से बने कोण, दोनों तरफ है, तो इसी को कहते हैं एकांतर कोण। तो एकांतर कोण कब बनता है, जब ये रेखाएं दोनों समांतर होती हैं। तो मतलब ये देखिए ये रेखा और ये रेखा दोनों समांतर हो जाएगा, और यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग ऐसे है। तो एक बात और याद रखेंगे, जब दो समांतर रेखाएं हों तो उनके बीच ये हमने आप लोगों को बताया था, इसको कहते हैं अंतःकोण। अंतःकोणों का योगफल हमने बताया था 180 होता है। तो यहाँ से ये दोनों अंतःकोण होंगे, यहाँ 90 है तो ये भी 90 होगा। तो ऐसे हम लोग निकालेंगे कि डीबीसी एक समकोण है। तो लिखते हैं हम, देखिए कैसे लिखेंगे, जैसे हमने बताया इसी तरह से लिखते हैं। तो लिखेंगे सेकेंड वाले में, ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है, हमने ऊपर प्रूफ किया है, तो हम लोग लिख सकते हैं चूंकि चूंकि त्रिभुज A M C, A M C सर्वांगसम है त्रिभुज बी एम डी के। तो हम लोग लिख सकते हैं, देखिए इसलिए ये कोण बराबर होगा किसके, इस वाले कोण के। तो यही वाला कोण लिखते हैं, ये कोण बराबर होगा, इसका नाम लिखेंगे ए सी एम, लिखेंगे कोण ए सी एम बराबर हो जाएगा किसके, ये वाला केवल इतना कोण, देखिए ए सी एम बराबर हो जाएगा किसके, इस कोण के बी डी एम के। लिखेंगे कोण बी डी एम। और जब ये दोनों कोण बराबर हैं तो ये कौन से कोण हैं, एकांतर कोण हैं, इसलिए हम लोग दिखा सकते हैं क्या कि ये रेखाएं समांतर हैं। हम लोग समांतर इसलिए दिखाएंगे क्योंकि जब समांतर हम लोग दिखा लेंगे तो ये पहले से 90 दिया है, तब हमारा ये भी 90 हो जाएगा। ये, ये दिखाने के लिए तो हम लोग लिखेंगे दोनों कोण बराबर हैं, लिखेंगे यह एकांतर कोण है, यह एकांतर कोण है। यहाँ कारण लिख लेंगे क्यों ये दोनों बराबर हमने दिखाया, जब सर्वांगसम त्रिभुज है तो ये सीपीसीटी द्वारा सर्वांगसम त्रिभुज के संगत भुजा और संगत कोण बराबर होते हैं, तो हम लोग सीपीसीटी द्वारा ले लिए। जब सर्वांगसम है तो संगत कोण बराबर होंगे, तो हमने ये ले लिया और इसका ये ले लिया है। तो इस तरह से यह एकांतर कोण है। फिर लिखेंगे इसलिए ये रेखा इसके समांतर हो जाएगा, सी लिखेंगे इसलिए जो डीबी होगा ये क्या होगा, समांतर, इसको लिख सकते हैं समांतर होगा किसके, डीबी समांतर होगा किसके, एसी के। और जब समांतर हो गए तो समांतर हो गए तो कोण बी और प्लस कोण सी बराबर 180 हम लोग लिख सकते हैं, क्योंकि दो समांतर रेखाओं के एक ये कौन से कोण होते हैं, अंतः कोण होते हैं। ये जो कोण होगा और ये जो कोण होगा ये अंतः कोण कहलाएंगे। तो हम लोग लिखेंगे अतः कोण बी प्लस कोण सी, लिखेंगे कोण बी प्लस कोण सी बराबर 180 अंश। यहाँ कारण लिख लेंगे अंतः कोण, अंतः कोण, अंतः कोणों का योगफल 180 होता है। अब हम लोग देखिए क्या लिख सकते हैं, कोण बी प्लस कोण सी, कोण बी का मान देखिए, ये कोण सी बी का मान हमको निकालना है, कोण सी का मान देखिए दे दिया है यहाँ पर पहले से ही 90 अंश, तो हम लोग मान रख लेते हैं, लिखेंगे कोण बी प्लस सी के जगह पर 90 अंश बराबर 180 अंश, 90 को इधर कर लेंगे तो कोण बी बराबर हो जाएगा 180 माइनस 90 अंश, तो कोण बी बराबर हो जाएगा 180 में से 90 घटाएंगे तो 90 अंश। अब कोण बी बराबर 90 अंश जब हो गया तो हम लोग क्या कह सकते हैं, बी का मतलब डीबीसी, बी का मतलब क्या हुआ, बी मतलब डीबीसी लिखेंगे, इसलिए कोण डीबीसी एक समकोण है, एक समकोण है। समकोण मतलब होता है 90 अंश। तो इस तरह से हम लोगों ने सेकेंड वाले को भी प्रूफ कर लिया। अब हम लोग थर्ड वाले को प्रूफ करते हैं। तो देखिए थर्ड में सॉल्व करना है, डीबीसी त्रिभुज एसीबी के समांतर होगा। आप देखिए यहाँ पर डीबीसी कौन है, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा इसको और सही से बनाते हैं। तो अब देखिए थर्ड वाले में क्या कह रहा है, डीबीसी, ध्यान दीजिए डीबीसी। अब ये वाला त्रिभुज लेना है, देख रहे हैं आप लोग बड़ा वाला त्रिभुज देख रहे हैं, ये डीबीसी, ये वाला बड़ा वाला त्रिभुज लेना है। डीबीसी सर्वांगसम दिखाना है किसके, एसीबी के, एसीबी के। ये बड़ा वाला त्रिभुज दोनों आप लोग देख रहे हैं। अब इस दोनों बड़े वाले त्रिभुजों को दिखाना है सर्वांगसम। सर्वांगसम दिखाने के लिए तीन चीजें बराबर होना चाहिए, क्या क्या, कोई भी तीन चीज जो रूल वाला आप लोग जानते हैं। तो हम लोग देखिए कैसे ले सकते हैं। एक तो हम लोग इसको दिखा लेंगे, इसके बराबर ये, क्यों इसके बराबर ये क्यों दिखाएंगे, क्योंकि हम लोग पहले सिद्ध कर चुके हैं ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है, सर्वांगसम त्रिभुज के संगत भुजा बराबर होते हैं। तो एक तो देखिए ये बराबर हो जाएगा, दूसरा चीज दोनों त्रिभुज में ये बराबर हो जाएंगे, इसके बराबर ये, क्योंकि अभी हमने प्रूफ इसको कर लिया है कि ये 90 अंश का होता है, ये भी 90 अंश का होता है, तो दोनों त्रिभुज में दो चीजें बराबर हो गई। और तीसरा आप लोग देख सकते हैं ये भुजा दोनों त्रिभुज में आ रहा है, तो ये बराबर हो गया। तो इस तरह से त्रिभुज सर्वांगसम हो जाएगा। तो हम लोग लिखते हैं, लिखेंगे त्रिभुज डीबीसी सर्वांगसम त्रिभुज। तो देखिए हम लोग लिखेंगे त्रिभुज डीबीसी तथा त्रिभुज एसीबी में, इस दोनों त्रिभुज में हम लोगों को सर्वांगसम दिखाना है तीन चीज। तो क्या दिखा सकते हैं, इसके बराबर ये दिखा सकते हैं, इसके बराबर हमको ये दिखा सकते हैं। तो हम लोग लिखेंगे डीबी बराबर एसी, हम लोग लिख सकते हैं डीबी बराबर एसी। कारण क्या लिखेंगे, ऊपर हमने प्रूफ कर लिया है लिखेंगे सीपीसीटी द्वारा, मतलब सर्वांगसम त्रिभुज हमने ऊपर सिद्ध कर लिया तो उसके संगत भुजा बराबर होते हैं, तो इसलिए हम लोगों ने लिखा है डीबी बराबर एसी। दूसरा हम लोग क्या लिखेंगे, ये कोण लिख सकते हैं, कोण बी बराबर कोण बी बराबर कोण सी। क्यों लिखेंगे, प्रत्येक 90 अंश, प्रत्येक 90 अंश मतलब दोनों 90 अंश का। तीसरा बीसी बराबर बीसी, हम लोग लिखेंगे बीसी बराबर बीसी, क्योंकि उभयनिष्ठ आप लोग देख रहे हैं, दोनों में वही भुजा है, दोनों त्रिभुज में बड़ा वाला त्रिभुज देखना है तो उभयनिष्ठ है। तो तीन चीजें देखिए, भुजा कोण भुजा बराबर हो गए। हम लोग क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं दोनों त्रिभुज सर्वांगसम है, लिखेंगे इसलिए त्रिभुज डीबीसी, डीबीसी सर्वांगसम है किसके, त्रिभुज ए सी बी के। किस रूल से, तो भुजा कोण भुजा, भुजा कोण भुजा द्वारा। इस तरह से हम लोगों को ये प्रूव करना था, तो हम लोगों ने इसको भी प्रूव कर, कर लिया। यहाँ पर लिख लेंगे प्रूव्ड। अब देखिए हम लोग लास्ट वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर को प्रूव करते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर में हम लोगों को क्या सिद्ध करना है, सी एम। देखिए ये सी एम है, सी एम बराबर सिद्ध करना है हाफ ए बी, हाफ मतलब आधा होगा ए बी के। तो कैसे हम लोग सिद्ध करेंगे, तो हम लोग लिख सकते हैं, पहले देखिए यहां से हम लोग सिद्ध करते हैं, लिख सकते हैं हम लोग सी डी बराबर ए बी, हम लोग यहां से लिख सकते हैं, लिखेंगे चूंकि सी डी बराबर ए बी होगा। क्यों, क्योंकि हमको देखिए ए बी सिद्ध करना है, ए बी सिद्ध करना है, इधर ए बी होना चाहिए, तो हम लोग क्या लिखेंगे, अब ये कैसे ए बी आएगा, तो हम लोग लिख सकते हैं कि ये सी डी के बराबर होगा ए बी। क्यों बराबर होगा, क्योंकि देख रहे हैं जब हमने ये त्रिभुज को और ये त्रिभुज को सर्वांगसम दिखाया तो ये और ये दोनों बराबर हो जाएंगे सर्वांगसम के बाद, तो इसलिए ये दोनों बराबर होंगे। यहाँ सीपीसीटी द्वारा लिखेंगे, सीपीसीटी द्वारा ये दोनों बराबर हो गए। अब जब बराबर है सी डी बराबर ए बी, तो हम लोगों को इसको हमको सिद्ध करना है सी एम। तो देखिए सी डी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ऐसे हमको आधा में सिद्ध सिद्ध करना। देखिए एक बट्टा दो मतलब आधा होता है, हम लोग दोनों तरफ क्या करें, एक बट्टा दो से गुणा कर दें। हम लोग लिखेंगे या एक बट्टा दो सी डी बराबर एक बट्टा दो ए बी। आप लोग जानते हैं एक ही संख्या से हम लोग दोनों पक्षों में गुणा भाग जोड़ घटाना कर सकते हैं, मान नहीं बदलेगा। एक बट्टा दो से हमने इधर गुणा किया, एक बट्टा दो से इधर भी कर दिया इसमें। अब देखिए एक बट्टा दो सी डी का मतलब क्या हुआ, सी डी का एक बट्टा दो, एक बट्टा दो मतलब आधा, तो सी डी का आधा कितना है, सी एम है। तो ये सी डी का आधा कहते हैं, इसको क्या कहेंगे, सी एम बराबर हाफ ए बी, हाफ मतलब आधा ए बी। देखिए यही हमको प्रूफ करना था, तो ये भी हमने प्रूफ कर लिया। तो इस तरह से Exercise 7.1 कंप्लीट होता है। अब अगले पार्ट में आप लोग प्रमेय जो होगा जरूरी उसको देखेंगे और फिर एक्सरसाइज को भी देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही।